Hey guys welcome back to cook with Varsha. So आज हम बनाने वाले हैं Jaipur style kachori. So let's begin the video. So अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो हमारे चैनल Cook with Varsha को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। सो हमने यहाँ पर एक पैन लिया है और उसे हीट किया है। अभी हम इसमें ऐड करेंगे धनिया, फिर हम इसमें ऐड करेंगे वरियाली यानी कि सौंफ, फिर हम इसमें ऐड करेंगे जीरा और इसे अच्छे से रोस्ट करेंगे। हमें इसे जलाना नहीं है, थोड़ी देर के लिए ही रोस्ट करना है। और इसे हम अभी ग्राइंड कर लेंगे अच्छे से और एक अच्छा सा पाउडर बना देंगे। हमें इसे पूरा ग्राइंड नहीं करना है, इसे थोड़ी देर ही ग्राइंड करके आप देख सकते हैं हमें इसे कैसा बनाना है। सो, यहाँ पे हम डो रेडी करेंगे। उसके लिए हमने यहाँ पे लिया है मैदा। आप चाहे तो गेहूँ का आटा भी ले सकते हैं। उसमें हम डालेंगे सॉल्ट, फिर हम डालेंगे अजवाइन अच्छे से क्रश करके, फिर अभी हम इसमें डालेंगे ऑयल और इसे अच्छे से स्पून से मिक्स करेंगे। इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद आप देख सकते हैं आपको कैसा टेक्सचर चाहिए। फिर ही अभी हम इसमें पानी डालेंगे और एक अच्छा सा डो रेडी कर देंगे। इस डो को अभी हम थोड़ी देर के लिए रेस्ट करने के लिए रख देंगे। सो एक पैन में अभी हम ऑयल हीट करेंगे और फिर अभी हम इसमें ऐड करेंगे हींग। फिर अभी हम इसमें ऐड करेंगे वो मसाला जो हमने रेडी किया था स्टार्ट में और इसे अच्छे से हम सौटे करेंगे। आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर है। फिर अभी हम इसमें ऐड करेंगे जिंजर गार्लिक पेस्ट और इसे भी अच्छे से सौटे करेंगे। फिर अभी हम इसमें ऐड करेंगे अनियंस और इसे भी अच्छे से मिक्स करेंगे। फिर अभी हम इसमें ऐड करेंगे salt as per your taste और इसे भी अच्छे से मिक्स करेंगे और अनियंस को अच्छे से कुक होने के लिए रख देंगे। सो आफ्टर अनियंस कुक हो जाए, अभी हम इसमें ऐड करेंगे हल्दी powder, chilli powder, coriander powder, garam masala, amchur powder and sugar और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे।
इसे मिक्स करने के बाद अभी हम इसमें ऐड करेंगे बेसन, यानी कि ग्राम फ्लोर, ताकि ये बाइंड हो जाए अच्छे से। फिर हम इसमें ऐड करेंगे बॉइल्ड पटेटोज़ और उसे भी अच्छे से हम मिक्स कर देंगे। सो हम यहाँ पर थोड़ा सा और चिली पाउडर ऐड करेंगे, क्योंकि पोटैटोज़ के डालने के बाद वो चिली पाउडर कम हो गया था इसलिए। और फिर अभी हम इसे गार्निश करेंगे कोरिएंडर लीव्स के साथ। इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद ये देखिए हमारा मसाला रेडी है। अभी हम इसके बॉल्स बनाएंगे छोटे-छोटे, आप चाहे तो अपनी साइज़ की भी बना सकते हैं। हमारे बॉल्स रेडी है। हमने यहाँ पर जो डो बनाया था उसे हम अच्छे से एक और बार नीड करेंगे और छोटे-छोटे बॉल्स बनाकर उसके सर्कल्स बनाएंगे बड़े-बड़े, और फिर उसमें बीच में हम प्लेस करेंगे ये हमारा एक बॉल, और इसे सब जगह से सिक्योर करके हम इसे बंद कर देंगे। सो आप देख सकते हैं टेक्निक कैसे करना है। बंद करने के बाद अभी हम इसे अच्छे से हाथों से रोल करेंगे और आप देख सकते हैं हमारी एक कचौरी रेडी है। आप चाहे तो दूसरे टेक्निक से भी कर सकते हैं, वैसे ही करके इसे हम नीचे रखेंगे एक प्लेटफॉर्म पे और इसे हाथों से एक अच्छा सा शेप दे देंगे दोनों साइड से। आप देख सकते हैं हमारी कचौरी रेडी है। अभी हम इसे फ्राई करेंगे। सो हमने यहाँ पर ऑयल को हीट कर लिया है। सो ऑयल एकदम गर्म हो जाए तभी हम हमारी कचौरी इसमें डालेंगे और एक अच्छे से इसे फ्राई होने देंगे। आप इसे मीडियम फ्लेम पे ही कुक करें। सो कचौरी को फ्राई होने में थोड़ा टाइम लगता है। So it will take about four to five minutes. After four to five minutes आप देख सकते हैं कितनी गोल्डन ब्राउन कचौरीज रेडी है हमारी। सो ये हमारी गर्मा गर्म कचौरीज रेडी है। सो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल Cook with Varsha को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर कीजिएगा। ये आपको बहुत ही पसंद आएगी। ये एकदम राजस्थानी स्टाइल कचौरी है। So thanks for watching our video. Bye.